Churu में शीतलहर का प्रकोप जारी, न्यूनतम तापमान दो दशमलव दो डिग्री हुआ दर्ज। Churu में शीतलहर का सितम लगातार जारी है। यहां शुक्रवार को न्यूनतम तापमान दो दशमलव दो डिग्री दर्ज किया गया। लगातार दूसरे दिन भी Churu में दूर दराज खेतों तथा कारों पर बर्फ जम गई। सुबह के समय कड़ाके की ठंड ने लोगों की कंपकपी छुटा दी। सर्दी से राहत पाने के लिए लोग अलाव और हीटरों का सहारा लेना पड़ा। कड़ाके की ठंड का सीधा असर घरों में देखने को मिला। अधिक सर्दी होने के कारण घरों में लोग देरी से उठे। गुरुवार की अपेक्षा शुक्रवार को न्यूनतम तापमान एक दशमलव दो डिग्री की बढ़ोतरी हुई। मौसम विज्ञान केंद्र जयपुर के निदेशक राधेश्याम शर्मा ने बताया कि प्रदेश में पिछले 24 घंटों में न्यूनतम तापमान में दो से चार डिग्री की गिरावट दर्ज की गई है। Churu, सीकर, झुंझुनू, अलवर, हनुमानगढ़, करौली जिलों में आगामी दो तीन दिन शीतलहर और अति शीतलहर की संभावना है। इस दौरान न्यूनतम तापमान कहीं कहीं दो डिग्री सेल्सियस से नीचे दर्ज होने और सुबह के समय पाला जमने की प्रबल संभावना है। उन्होंने बताया कि आगामी दो दिन उत्तर पश्चिम राजस्थान में कहीं कहीं मध्यम दर्ज का कोहरा और गंगानगर, हनुमानगढ़ जिलों में शीत दिन भी दर्ज होने की संभावना है। शेष अधिकांश भागों में आसमान साफ रहने से दिन के तापमान में बढ़ोतरी होने की संभावना है।